हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है magnet brains hindi medium में। मेरा नाम वेदांत सिंह है और मैं हूं आप सभी का English एजुकेटर। आज हम क्या करने वाले हैं, चलिए देखते हैं। Class 11th English Bihar board की the rule of the road chapter number 4 के questions and answers को हम कवर करेंगे। ठीक है, जैसे कि आप सभी को पता है कि हम कवर कर चुके हैं इस चैप्टर के एक्सप्लेनेशन पार्ट। अगर आपने नहीं देखा है तो आप लिंक में जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल्स चेक कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां दिया है work in small groups and discuss these questions. छोटे ग्रुप बनाइए और इन questions को डिस्कस करिए। ये दिया है पेज नंबर 37 पे। Question number 1, does democracy have anything to do with freedom? क्या डेमोक्रेसी का कुछ रिलेशन है फ्रीडम के साथ? आपको लगता है like democracy have anything to do, कुछ करते ही है फ्रीडम के साथ वो डेमोक्रेसी? ये चीज हमको समझनी है। ठीक है, और ऑलरेडी जब हमने चैप्टर कवर किया था तो उस समय हमने इस चीज को समझा था। अब हम क्वेश्चन answers के फॉर्मेट में देखते हैं कि यहां पर क्या आएगा। अब देखिए, क्वेश्चन करने से पहले सबसे पहले हम देखते हैं हमारा इंपॉर्टेंट कीवर्ड, ये है डेमोक्रेसी। अब डेमोक्रेसी से आप क्या समझते हैं? डेमोक्रेसी का मतलब होता है a system in which the government of a country is elected by the people. ठीक है, अब यहां पर क्या होता है कि जब कभी भी जब जनता इकट्ठा होकर सरकार को चुनती है तो वो जो कंडीशन है उसी को हम डेमोक्रेसी कहते हैं। अब हम आंसर कवर करते हैं। Democracy without freedom is meaningless. देखिए, अगर फ्रीडम नहीं है डेमोक्रेसी में तो फिर डेमोक्रेसी का कोई अर्थ नहीं होगा। ठीक है, अब इसकी पहले इसका महत्वपूर्ण बात यहां पर हम डिस्कस करने वाले हैं, ऐसा क्यों? Democracy means freedom of people. Democracy का मतलब होता है लोगों की आजादी। ठीक है, to choose their government. For this they must have freedom of speech and freedom of movement with fear. अब यहां पर क्या कहा जा रहा है, देखिए यहां पर यह कहा जा रहा है कि डेमोक्रेसी का मतलब यह है आजादी। ठीक है, और यहां पर हम क्या करते हैं, हम चूज करते हैं। किसको चूज करते हैं? सरकार को चूज करते हैं। For this they must have freedom. इसके लिए क्या आवश्यक है? इसके लिए आजादी होनी चाहिए। किनको आजादी मिलनी चाहिए? यहाँ आजादी मिलनी चाहिए लोगों को। किसके लिए? Of speech and freedom of movement with fear. Like यहां पर क्या कहा जा रहा है कि हम सभी लोगों को आजादी मिलनी चाहिए। आजादी क्यों मिलनी चाहिए? ताकि हम गवर्नमेंट को इलेक्ट कर सकें, यहाँ कोई डर नहीं होना चाहिए और हम इजीली लोगों के द्वारा क्या करें, गवर्नमेंट को इलेक्ट कर सकते हैं।
चलिए अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। In democracy citizens role is of utmost importance, how? अब इस क्वेश्चन में यह पूछा जा रहा है कि आपको यह बताना है कि डेमोक्रेसी में नागरिक जो होता है उसका रोल कितना है, उसका रोल महत्वपूर्ण क्यों है। चलिए इसके आंसर को हम देखते हैं। In democracy citizens have the power to choose their representatives. Democracy में क्या होता है, नागरिक के हाथ में अधिकार होता है कि वो क्या करेगा, वो चूज करेगा। किसको चूज करेगा? रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज करेगा। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये अत्यंत महत्वपूर्ण है that they use this power, कि वह अपने इस शक्ति का उपयोग करें। Most judiciously. They should also see that, उनको ये चीज भी देखनी चाहिए कि that their representatives are doing their duty, कि उनके जो रिप्रेजेंटेटिव्स है वो ये सारी ड्यूटी अच्छी तरीके से निभा रहे हैं, इन द राइट वे, अच्छे तरीके से। अब यहां पर रिप्रेजेंटेटिव का मतलब क्या होता है और जुडिशियसली का मतलब क्या होता है, इसको हम देखते हैं। Representatives, a person who has been chosen to act or speak for somebody else for or for a group. अब रिप्रेजेंटेटिव का मतलब ये होता है कि हम किसी व्यक्ति या किसी ग्रुप को चूज करते हैं, है ना। अब यहां पर कोई भी पर्सन हो सकता है वो, ठीक है, has been chosen to act और स्पीक, या तो वो कोई एक्शन करेगा या तो वो कुछ ना कुछ बोलेगा किसी और के लिए या किसी ग्रुप के प्रति। आप उदाहरण के तौर पर ले सकते हैं, हम क्या करते हैं, हम एक ग्रुप को चुनते हैं, वो ग्रुप क्या करता है, वो ग्रुप क्या करता है, हमारे लिए एक रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाता है। तो उस ग्रुप में किन को चुना, हम लोगों ने अपने ही लोगों को चुनकर उन लोगों को रिप्रेजेंटेटिव वहां पर बनाया। जुडिशियसली का मतलब क्या है वो देखते हैं। In a way that has or shows reason and good judgment in making decisions. अगर ये एक तरीका होता है जहां पे हम डिसीजंस को अच्छे तरीके से ले सकते हैं, अच्छे तरीके से, विवेकपूर्ण सम्मतता के साथ। Why are fundamental rights important to us? अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि मौलिक अधिकार जो फंडामेंटल राइट्स होते हैं वे महत्वपूर्ण क्यों हैं, इंपॉर्टेंट क्यों हैं।
Answer, a citizen has fundamental rights. एक सिटीजन के पास क्या होता है? फंडामेंटल राइट होता है। अब ये फंडामेंटल राइट क्या होता है? आप लोगों ने सामाजिक विज्ञान की पुस्तक में ये जरूर पढ़ा होगा कि फंडामेंटल राइट्स जो है ना, वो एक्चुअली आपके मौलिक अधिकार हैं। अधिकार दिया गया है आपको, आपको आजादी दी गई है ताकि आप अपने समाज में अच्छे से खुलकर जी सकें। आर्टिकल नंबर 1, आर्टिकल नंबर 2, इस तरह से। They are important to be a free citizen of a country. अब यहां पर क्या कहा जा रहा है? दे, दे यानी सारे citizens are important to be a free citizen. वो सब बहुत महत्वपूर्ण है, किस लिए? क्या बनने के लिए? सिटीजन बनने के लिए of a country. If a person has no fundamental right, अगर किसी भी व्यक्ति के पास फंडामेंटल राइट नहीं है, मौलिक अधिकार नहीं है, he is not a citizen, तो वह व्यक्ति क्या होगा? वह व्यक्ति सिटीजन नहीं होगा। क्या नहीं होगा? सिटीजन नहीं होगा। He she is a slave. वो कौन कहलाएगा? या लड़का या लड़की क्या कहलाएगा? वह कहलाएगा स्लेव। स्लेव का मतलब होता है दास। Slave to work very hard. देखिए स्लेव का मतलब दास भी होता है और वो दास क्या करता है? बहुत हार्ड वर्क करता है। तो ये दोनों एक ही मीनिंग में आते हैं। तो दास से क्या करते हैं हम? बहुत हार्ड वर्क करवाते हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है? Have you ever wondered what keeps the traffic move smoothly without running into one another? क्या कभी आपने ये बात सोची है अपने माइंड में कि ट्रैफिक सिग्नल में ना, ट्रैफिक सिग्नल आप जानते होंगे, यातायात की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे, तो जब हम यातायात की बात करते हैं तो वहां पे क्या होता है, गाड़ियां इतने अच्छे से आती हैं जाती हैं, तो ये कैसे होता है संभव? ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, तो हमको इस क्वेश्चन का आंसर देना है। देखते हैं कैसे देंगे। अब देखिए, पहले एक वर्ड क्लियर करता हूं, वंडर्ड का मीनिंग। वंडर्ड का मीनिंग क्या होता है? Wondered, to want to know something, यानी कुछ जानना। To want to know something, कुछ जानना ना। Like have you ever wondered, क्या आपने कभी सोचा है what keeps the traffic move smoothly? तो ऑलरेडी हम कवर कर गए, अब हम आंसर देखते हैं।
I know it moves smoothly, मुझे पता है कि वह धीरे धीरे यानी स्मूथली अच्छे से मूव करता है। बिकॉज इट ओबेज द, नहीं वो ओबे का मतलब क्या होता है, ओबेज का मतलब किसी चीज को मानना। यहाँ पे वो मानता है the rule of the road, क्योंकि रूल ऑफ द रोड को फॉलो किया जाता है। अब आप सभी को पता होगा जब हमने एक्सप्लेनेशन पार्ट कवर किया था उसी समय हमने ये समझा था कि रूल ऑफ द रोड होता है तो है क्या। Actually rule of the road का मतलब, रोड का मतलब होता है जहां पे हम क्या करते हैं, हम अपने जो खुद के राइट्स हैं, खुद के जो अधिकार हैं या खुद की जो लिबर्टी, उसको क्या करते हैं, कम करते हैं, ठीक है, ताकि लोगों का भला हो। तो यही चीज यहां पर बताई जा रही है। If vehicles and pedestrians did not obey the rule, यदि व्हीकल्स और पेडेस्टेरियंस लाइक जो लोग चलते हैं फुटपाथ पे, अगर वे लोग फॉलो नहीं करेंगे, ओबे नहीं करेंगे the rule of the road, अगर वो रूल ऑफ द रोड को फॉलो नहीं करेंगे, there would be confusion and accidents. तो क्या होगा, कंफ्यूजन होगा और एक्सीडेंट्स होंगे। चलिए अब हम क्या करने वाले हैं, answer the following questions briefly. अब हम answer the following question start करने वाले हैं। ये थोड़े ब्रीफली हमको इनके answers देने हैं। यहाँ पर ये दिया है पेज नंबर 39 पे। Why did the old lady refuse to walk on the pavement? ठीक है, अब देखिए यहां पर क्या कहा जा रहा है, क्यों ये जो ओल्ड लेडी थी वो रिफ्यूज करती है, रिफ्यूज, रिफ्यूज करती है to walk on the pavement, pavement में चलने के लिए वो क्यों मना कर देती है, इसके पीछे क्या कारण है। तो हम क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं तो आंसर को देखते हैं। She refused to walk on the pavement, वह मना कर देती है पेवमेंट में चलने के लिए, because she believed she had got the liberty to walk where she liked. इसका मतलब है वह बिलीव करती है, वो विश्वास करती है, she had got the liberty, उसको लिबर्टी मिल चुकी है, उसको आजादी मिल चुकी है to walk where she liked, like उसको वॉक करने की लिबर्टी मिल चुकी है जहां पर वो जा सकती है कहीं पे भी बिना किसी रोके टोके, ऐसा उसने खुद में विश्वास कर लिया। यहां पर यह कहा जा रहा है। अब यहां पर रिफ्यूज का मतलब क्या होता है, Refused to say or show that you do not want to do. इसका मतलब है कि हम मना कर देते हैं कोई भी चीज को करने से। डायरेक्ट नो, हमें नहीं करना, मैं इस काम को रिफ्यूज करता हूं क्योंकि ये काम अच्छा नहीं है, मैं रिफ्यूज कर देता हूं। पेवमेंट, अब पेवमेंट का मतलब क्या होता है? A hard flat area at the side of a road for people to walk on. Pavement क्या होता है? एक ऐसा एरिया होता है जहां पे लोगों को वॉक करने के लिए जगह दी जाती है। How did she cause a chaos? अब देखते हैं इसका आंसर। अब केओस का मतलब क्या होता है? एक ऐसी कंडीशन आ जाना जहां आप ये देख रहे हैं कि हर जगह हल्ला गुल्ला हो रहा है, केओस हो रहा है, है ना। ये by walking in the middle of the road she disobeyed the rule of the road and caused confusion. अब यहां पर क्या कहा जा रहा है? By walking in the middle of the road, जब वो बीच रास्ते में, बीच रास्ते में चल रही थी, she disobeyed. Disobeyed का मतलब होता है किसी चीज को फॉलो ना करना, बात को ना मानना। The rule of the road, उसने क्या करा? रूल ऑफ द रोड को फॉलो नहीं किया। एंड कॉज्ड कंफ्यूजन, और क्या किया? कंफ्यूजन कॉज किया। कंफ्यूजन का मतलब होता है कुछ समझ ना आना, भ्रमित हो जाना। कंफ्यूजन का मतलब होता है भ्रमित हो जाना। Everybody was getting in everybody else way. हर एक आदमी क्या कर रहा है? वो ये कर रहा है कि दूसरे के रास्ते में आ रहा है, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। तो यहां पर यही उदाहरण जो है प्रस्तुत किया गया है। How has the author defined liberty? Author ने लिबर्टी को कैसे डिफाइन किया है, परिभाषित किया है। डिफाइन का मतलब होता है परिभाषित करना। लिबर्टी को, लिबर्टी का मतलब होता है आजादी। तो चलिए अब हम आंसर देखते हैं। The author has defined liberty as a social contract. यहां पर ऑथर ने डिफाइन किया है लिबर्टी को एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट की तरह। स्टूडेंट्स, सोशल कॉन्ट्रैक्ट का मतलब क्या होता है? चलिए एक बार इस पर दृष्टि घुमाते हैं। यहां पर यह कहा जा रहा है सोशल कॉन्ट्रैक्ट से ये होता है सामाजिक समझौता। जैसे कि ये आप हैं और ऐसे बहुत सारे लोग हैं आपके साथ, और वे सब क्या कर रहे हैं, एक समाज बना रहे हैं, एक समाज का गठन कर रहे हैं। जिस क्षण एक समाज का गठन किया जाता है उस क्षण हम एक समझौता करते हैं। ये समझौता होता है क्या? ये समझौता होता है नियमों का कि आपको आजादी है इसकी या नहीं इसकी, आपको क्या करना है क्या नहीं करना, ताकि हर एक व्यक्ति जो समाज में रह रहा है वो सुख सुविधा पूर्वक रह सके। उसको कहते हैं सोशल कॉन्ट्रैक्ट, एक समझौता, साधारण सा समझौता। It is an adjustment of interests. अब यहां पर देखिए, रुचि, इंटरेस्ट्स का मतलब होता है रुचि, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 दिया है, you have submitted to a curtailment of private liberty in order that you can enjoy a social order which makes your liberty a reality. What does the author mean? अब यहां पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4 जो है ब्रीफ answers का, वो हमको ये बताना चाह रहा है कि कहीं ना कहीं हम क्या करते हैं, कर्टेलमेंट ऑफ प्राइवेट लिबर्टी, कहीं ना कहीं हम सभी सोसाइटी में एडजस्ट होने के लिए अपने जो प्राइवेट ना, जो अपने खुद की लिबर्टी होती है, स्वयं की, खुद की, स्वयं की आजादी जो होती है ना, उसको क्या करते हैं, कम करते हैं, ताकि हमारे जैसे लोग जो सोशल ऑर्डर में रह रहे हैं उन लोगों का क्या हो, उन लोगों का भी कल्याण हो। What does the author mean? इससे ऑथर क्या समझते हैं? यहां पे एग्जैक्ट मीनिंग नहीं समझना हमें क्वेश्चन की, हमें भाव समझना है प्रश्न का। अब आंसर देखते हैं। Liberty is not entirely a private matter. देखिए लिबर्टी जो है वो पूरी तरीके से, एंटायरली पूरी तरीके से अ प्राइवेट मैटर नहीं है। आप ये नहीं कह सकते ये आपके स्वयं का मुद्दा है, ये आपके स्वयं का मुद्दा नहीं है।
We live in society, हम सभी समाज में रहते हैं। So no man's liberty should take away another man's liberty. So no man's liberty यानी किसी और आदमी की जो लिबर्टी है, जो आजादी है, वो क्या नहीं करनी चाहिए, वो दूसरे आदमी की आजादी को छीनना नहीं चाहिए, उसको लेना नहीं चाहिए। यहां कहने का अर्थ यह है कि यदि मैं ए आदमी हूं और यहां पर बी आदमी खड़ा है, अगर मैं ऐसा कोई काम करता हूं जिससे उसकी आजादी छिनती है तो वो गलत है। By so doing everybody will enjoy a social order. इससे क्या होगा, हर एक आदमी जो है, डूइंग एवरीबॉडी विल एंजॉय, हर एक आदमी क्या करेगा, सोशल ऑर्डर और पीस को एंजॉय कर पाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। What is the danger the author is referring to in paragraph 2? किस खतरे के बारे में बात कर रहे हैं पैराग्राफ नंबर 2 में, देखते हैं। The author is referring to the danger of a chaos like the one the old lady caused by disobeying the rule of the road. इस पैराग्राफ में वो उस खतरे के बारे में बता रहे हैं जैसा खतरा किसने लाया था, ओल्ड लेडी ने। ओल्ड लेडी क्या करती है, बिना बताए बिना सोचे समझे क्या करती है, वो चली जाती है मिडिल रोड में बास्केट लेकर, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। तो उसी खतरे के बारे में बता रहे हैं ऑथर यहाँ पे। If everybody wants unlimited liberty, अब जैसे इन लेडी को चाहिए था क्या, इन लेडी को चाहिए था अनलिमिटेड लिबर्टी, तो वैसी ही अनलिमिटेड लिबर्टी अगर हर किसी को मिलने लग जाएगी तो केओस तो होगा ही, हल्ला गुल्ला तो होगा ही। How is liberty a social contract? Question number 6 में पूछा जा रहा है कि लिबर्टी कैसे एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है। अब सोशल कॉन्ट्रैक्ट होता क्या है ये हमने ऑलरेडी कवर कर लिया। अब हमें ये समझना है कि लिबर्टी कैसे है सोशल कॉन्ट्रैक्ट, क्या रोल है आजादी का सोशल कॉन्ट्रैक्ट में। Liberty is a social contract. Liberty क्या है? एक सामाजिक समझौता है। In the sense that no individual will trample over the liberty of anyone else. इस तरह से, लाइक इस सेंस में कि नो इंडिविजुअल, कि हर कोई जो इंडिविजुअल है वो क्या नहीं करेगा, ट्रैम्पल नहीं करेगा, to walk on the somebody और समथिंग इन डैमेज और हर्ट। अब सोशल कॉन्ट्रैक्ट में क्या है, liberty is social contract in the sense that no individual, like कोई भी इंडिविजुअल क्या नहीं करेगा, ट्रैम्पल नहीं करेगा, डैमेज नहीं करेगा, हर्ट नहीं करेगा किसी और की लिबर्टी।
सोशल कॉन्ट्रैक्ट को आप समझ चुके होंगे कि यहाँ पर लिबर्टी का रोल क्या है। यहाँ सिंपल सा रोल है कि कोई भी किसी और की लिबर्टी को हानि नहीं पहुंचाएगा। Are the rights of people less important than the right of the nations? अब यहाँ पर देखते हैं क्या कहा जा रहा है। अब देखिए राइट्स ऑफ द नेशंस की बात हो रही है। अब ये है आपका पेज नंबर 41 का क्वेश्चन answers, ठीक है। अब आप लोग क्वेश्चन answers लिखने के लिए कॉपी और पेन लेकर आइए विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम। अगर आप नहीं लेकर आए हैं, अगर आप सिंपली सुन रहे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन तब भी कॉपी पेन अगर आप लेकर आएँगे तो ओवरऑल बहुत बढ़िया रहेगा, क्योंकि कोई डाउट्स अगर होंगे आपको तो आप उन डाउट्स को क्लियर कर पाओगे। तो अब ये क्वेश्चन कहना क्या जा रहा है, are the right of the people less important than the right of the nation? जो अधिकार राष्ट्र के होते हैं क्या उनसे कम है राइट इंसान के या लोगों के? क्या वो लेस इंपॉर्टेंट है, क्या ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है? चलिए इसको हम देखते हैं। No, the right of the people are as important as a right of the nation. नहीं, ऐसा नहीं है। यहां पर जो अधिकार होते हैं लोगों के वह भी महत्वपूर्ण है जितने अधिकार राष्ट्र के लिए होते हैं। Why couldn't the author read his book during his rail journey? अब यहां पर बड़ा ही अच्छा सा प्रश्न पूछा जा रहा है और ये बहुत ही प्यारा प्रश्न है और ये प्रश्न उत्तर जो पूछे जा रहे हैं ये संभावना है कि ये आपके एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं। ये वाले क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन को आप आईएमपी कर लें। अब यहां पर क्या कहा जा रहा है, वाई कुडंट द ऑथर। अब यहां पर ऑथर क्यों नहीं पढ़ पाते किताब को जब वो रेल की यात्रा कर रहे होते हैं? He could not read his book, वे अपनी किताब को नहीं पढ़ पाते क्योंकि वन ऑफ द पैसेंजर, एक पैसेंजर जो रहता है, was taking to his friend in a loud and a pompous voice. अब यहां पर देखिए क्या कहा जा रहा है। यहां पर यह कहा जा रहा है कि देखिए वो किताब इसीलिए नहीं पढ़ पाए क्योंकि इसके पीछे सबसे बड़ा महत्वपूर्ण कारण यह था कि जैसे ही वो रेलवे कैरिज में बैठते हैं तो वहां पर एक आदमी आता है। वो आदमी क्या करता है, वो आदमी एक अजीब लाउड वॉइस में और लेंदी भाषा में लोगों से बातचीत कर रहा होता है जो उनको डिस्टर्ब कर रहा था। और वो क्या करता है, अपने दोस्तों से बातचीत करता है, तो कहीं ना कहीं वो, वो किताब को नहीं पढ़ पाते।
What does the author want to convey through the illustration of a trombone? अब यहां पर देखते हैं, इलस्ट्रेशन का मतलब होता है एग्जाम्पल्स, कन्वे मतलब बताना। तो यहां पर ऑथर क्या बताना चाहते हैं ट्रॉम्बोन की एग्जाम्पल से। अब ये आपको पता है कि ये क्या था, एक बाजा है बजाने वाला। अब हम इसके answers देखते हैं। The author wants to say that everybody has a right to enjoy themselves so long as they do not disturb others. Disturb others. अब यहां पर क्या कहा जा रहा है, ऑथर क्या कह रहे हैं? Author wants to say that, वो ये कहना चाहते हैं that everybody has a, हर एक आदमी का राइट है टू एंजॉय देमसेल्व्स, यानी वो खुद एंजॉय कर सकते हैं, so long as they do not disturb others, इतने लंबे समय तक जब तक वो दूसरों को डिस्टर्ब नहीं कर रहे। देखिए, आपको अधिकार है, आप कोई भी काम करो, आप बाजा बजाओ, ठीक है, आप चाहो तो आप पतंग उड़ा सकते हो, आप, आप कुछ भी कर सकते हो अपने घर पर बैठकर। लेकिन यदि ऐसा काम हो रहा है जो दूसरे की आज़ादी को क्या कर रहा है, हनन कर रहा है, परेशान कर रहा है, तो ऐसा कार्य बिल्कुल भी पल्लवित नहीं हो सकता और समाज के लिए भी बिल्कुल अच्छा नहीं है। इसीलिए यहां पर क्या कहा जा रहा है, क्या कन्वे करना चाहते हैं ट्रॉम्बोन के एग्जाम्पल के द्वारा। ट्रॉम्बोन यही कि बाजा बजाओ तो अच्छे से बजाओ, अपनी सीमा तक बजाओ, किसी और की आवश्यकता नहीं है कि वो आए उसको भी सुनाओ। हो सकता है किसी को ट्रॉम्बोन ना सुनना हो। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 4 कवर करते हैं। What two types of reading does the author refer to? Author यहाँ पे किन दो तरह की रीडिंग की बात करते हैं? How are they different? किस तरह से वे अलग-अलग हैं? अब दो तरह की रीडिंग्स होती हैं, अब देखते हैं वो दो तरह की रीडिंग्स क्या हैं। अगर आपको याद है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, बाकी मैं यहां पर कवर करवा रहा हूं। The author refers to reading for pleasure and reading as a task. दो तरीके की रीडिंग होती है, एक होता है रीडिंग किसके लिए, टास्क के लिए। मेरा कल एग्जाम है, मुझे सिर्फ इतने पैराग्राफ पढ़ के जाना है इस किताब से, तो मैं पढ़ के चला जाऊंगा और उसके बाद मुझे इस किताब को हाथ नहीं लगाना। ये पहली बात। दूसरी बात, प्लेजर। मैं ये कहानी पढ़ रहा हूं जस्ट फॉर माय प्लेजर, अपने आनंद के लिए पढ़ाई कर रहा हूं। द टू आर डिफरेंट, लेकिन यहां पे ये दोनों चीजें जो हैं वो अलग-अलग हैं।
You won't mind, आप माइंड नहीं करोगे noise if you are reading for pleasure. अगर आप आनंद के लिए सिर्फ पढ़ रहे हो। मान लीजिए कि आपके पास एक बहुत ही प्यारी सी पुस्तक है जो आप बहुत अच्छे और चाव से पढ़ रहे हैं, उसी समय ट्रैक्टर की बहुत तेज आवाज़ आ रही, कोई बात नहीं, कोई इशू नहीं है, आप उसको पढ़ते जाओगे, वो निकल जाएगा, ट्रैक्टर उसका साउंड खत्म हो जाएगा और आप मज़े से पढ़ते रहोगे क्योंकि आपका इंटरेस्ट है वहाँ। और दूसरी चीज़ यहाँ पर यह भी है कि वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ट्रैक्टर चला जाएगा, कोई इशू नहीं, उसका साउंड चला जाएगा। लेकिन but if you are reading as a task, लेकिन अगर कोई टास्क लेकर पढ़ रहे हैं, योजना बना के कि मेरा तो कल ही एग्जाम है, और अगर उसी समय ट्रैक्टर या कोई साउंड आ रहा है, बहुत तेज मंदिर की घंटियां बज रही हैं, तो क्या होगा, आप परेशान हो जाएंगे। You will expect reasonable quiet, आप चाहोगे कि कोई शांति बना के रखे। चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number 5, list the actions for which we ask no one's leave. अब यहां पर क्या कहा जा रहा है, हमको कुछ एक्शंस बताने हैं which we ask no one's leave, जहां पे किसी की भी लीव की बात नहीं, नहीं आस्क नो वंस लीव की बात आ रही है। Some of the actions referred in the lesson are, अब यहां पर कुछ ऐसे एक्शंस हैं जहां पे आस्क नो वंस लीव आ रहा है, देखते हैं। Some of the action referred to in this lesson are walking down a street, street in a dressing gown, चलना स्ट्रीट में ड्रेसिंग गाउन पहनकर। अब आस्क नो वंस लीव, इससे क्या समझते हो आप, जहां पर कोई भी आपको रोक टोक नहीं कर रहा, ठीक है, ऐसे wearing long hair, walking barefoot, dyeing one's hair, waxing one's moustache, wearing tall hat, frock, coat and sandals, going to bed late, getting up early. अब गोइंग टू बेड लेट, ये सब जो है यहां पे कहीं ना कहीं क्या है, आपकी आजादी बता रहे हैं, आपको कैसे आगे बढ़ना है, आप कुछ भी कर सकते हैं। What does the rule of the road mean? अब यहां पर road, rule of the road से आप क्या समझते हो? Give examples to show how necessary it is to preserve order in society. अब यहां पर हमको बताना है किस तरह से ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, किसके लिए, to preserve our order in society. जो ऑर्डर मेंटेन करते हैं ना हम समाज के लिए, ये इसके लिए क्यों ज्यादा महत्वपूर्ण है।
The rule of the road means the regulations, यानी नियम। रूल ऑफ द रोड का मतलब होता है नियम, concerning the smooth and orderly movement of vehicles. यहां पर हम किसकी बात करते हैं, किसके बारे में बात की जा रही है? स्मूथ और ऑर्डरली मूवमेंट की। अब इसको समझने का प्रयास करिए। यहां पर मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि मान लीजिए आप रोड पर जा रहे हैं और वहां का जो सिस्टम है वो सही नहीं है, स्मूथली आप गाड़ी नहीं ले जा पा रहे, ठीक है, ऑर्डरली मूवमेंट नहीं हो पा रहा है, तो क्या होगा, आप परेशान होंगे। तो इसीलिए यहां कहा है the rule of the road means the regulation concerning the smooth and orderly movement of vehicle, जहां पे व्हीकल्स आराम से चल सके, एंड पेडेस्ट्रियंस ऑन रोड्स। अब पेडेस्ट्रियंस का मतलब क्या होता है, हम आम लोग जो चल सकते हैं रोड्स पे विदाउट कॉजिंग एक्सीडेंट्स, बिना किसी एक्सीडेंट के। फॉर एग्जाम्पल इन इंडिया, अगर हम भारत की बात करते हैं, we are suppose to keep to our left. हम कहते हैं कि लेफ्ट साइड खाली खाली छोड़ो। If we want to overtake a vehicle और अ पेडेस्ट्रियन, अगर जो पैदल चलने वाला आदमी है या कोई भी व्हीकल है उसको हमको ओवरटेक करना है, we must do it from the right side, हमको राइट साइड से करना चाहिए। इन सिटीज, यदि हम सिटीज की बात करते हैं, बड़े महानगरों की बात करते हैं, there are different lanes for pedestrian, अलग अलग पाथ होती है अलग अलग लोगों के चलने के लिए। Light vehicles and heavy vehicles so that no accident take place on crossroads. There is a policeman or signal lights to regulate the traffic. अब अलग-अलग तरीके से अलग-अलग लेन्स होती हैं। अब देखिए, लाइट व्हीकल्स के लिए अलग स्थान है, हैवी व्हीकल्स के लिए अलग स्थान है। और यहां पर एक चीज और दिया है, वो है पुलिसमैन और सिग्नल लाइट्स। यानी कि यहां पर क्या होता है, ट्रैफिक सिस्टम में एक पुलिसमैन भी रहता है जो हर एक चीज को रेगुलेट करता है। When the policeman raises his hand, जब पुलिसमैन क्या करता है, अपना हाथ उठाता है, और the red light is on, यदि कोई रेड लाइट चालू है, एवरी व्हीकल मस्ट स्टॉप, तो हर एक व्हीकल को क्या करना पड़ता है, रुकना पड़ता है। आपने सुना होगा लाल लाइट के जो लाल लाइट होती है वो क्या करती है, वो एक ऐसी निशानी है, या आप कह सकते हो एक सिंबल होता है खतरे का, खतरा है यहां पे, या रुक जाओ, स्टॉप हो जाओ, लाल झंडी।
Every vehicle must stop, so इसलिए क्या होता है, हर एक व्हीकल को रुकना पड़ता है। That vehicle from the other channel में मूव, और हो सकता है कि जो अलग रास्ते में हो वो वाली मूव कर जाएगी व्हीकल, अलग रास्ते में या अलग जगह पे है तो वो मूव हो जाएगी। तो इस तरह से क्या होता है, ट्रैफिक सिस्टम मैनेज किया जाता है। Sometimes some people do not care of these rules. अब यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ लोग ना इन नियमों का पालन नहीं करते, because they are in hurry. वो लोग इतने जल्दी में होते हैं कि वे लोग इनका पालन ही नहीं कर पाते। But they are likely to cause confusion, और इसीलिए क्या होता है, कहीं ना कहीं समस्याएँ उत्पन्न हो जाती है, कंफ्यूजन आ जाता है, है ना, भ्रमित हो जाते हैं। Then hurry proves to be very costly, और वह जो जल्दी भागने के चक्कर में यही चीज हमारे लिए बहुत महँगा पड़ जाता है। So these rules are meant to help people, इसीलिए यहाँ पर कहा गया है कि ये जो रूल्स होते हैं इस तरह के कभी-कभी लोगों की सहायता करते हैं, and not to harass them, वो उनको परेशान करने के लिए नहीं है। अगर पुलिस ऑफिसर रास्ते में बैठा है तो इसका अर्थ ये नहीं है कि वो आपको परेशान करना चाहता है। The rules are meant for all, ये सारे रूल्स हर एक आदमी के लिए बनाए गए हैं। If somebody does not obey these rules, अगर कोई व्यक्ति इन रूल्स को ओबे नहीं करता है, no nobody will follow them, कोई भी उनको फॉलो नहीं करेगा। Then there will be confusion and anarchy, और ऐसे में क्या होगा, ऐसे में कंफ्यूजन आएगा, ऐसे में एनार्की आएगी। एनार्की का मतलब क्या होता है, ऑलरेडी मैंने आपको बताया था कि एक ऐसी सिचुएशन जहाँ पे राज्य, राज्य की स्थिति ही नहीं है, स्टेट नहीं है, उसको हटा दिया गया। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। Who according to AG Gardiner is a civilized man. अब यहाँ पर एजी गार्डिनर के अनुसार कौन है सिविलाइज्ड मैन? सिविलाइज्ड का मतलब ये होता है कि आपने देखा होगा आज के युग में हम लोग कितने अच्छे से रह रहे हैं, है ना, बालों को ट्रिम कराया है, अच्छे से ड्रेस पहनी है, पेन है हाथ में, बोर्ड है, पढ़ाने का तरीका है, आप देख पा रहे हैं हम कितने सिविलाइज तरीके से खाते पीते हैं, है ना, रेस्टोरेंट बनाया है। और वहीं पे अगर हम ऐसा करें कि एक फुटपाथ पे बैठ के खाना खोल के खाने लग जाएँ, तो ये एक अनसिविलाइज्ड मैनर है। तो सिविलाइज्ड और अनसिविलाइज्ड से हम ये समझते हैं जहाँ हम अच्छे तरीके से स्थितिगत स्थिति में आके चीजों को करते हैं। तो एजी गार्डनर इज, अब यहाँ पर क्या अकॉर्डिंग टू एजी गार्डनर, उनके अनुसार कौन है सिविलाइज्ड मैन, चलिए देखते हैं।
A man who is conscious of his conduct, ऐसा आदमी जो अपने काम जो करता है उसके लिए चैतन्य है, जो भी काम वो करता है उसको वो अच्छे से करता है, जागरूक अवस्था में करता है। So as not to interfere in the liberty of his neighbours, ताकि क्या हो, अगर वो इतना जागरूक रहेगा तो वो जो नेबर्स हैं, जो उसके पड़ोसी हैं, उन पड़ोसियों को दखलंदाजी नहीं देगा ना, उनको डिस्टर्ब नहीं करेगा। Is a truly civilized man, वही सिविलाइज्ड मैन है, है ना। आप किसी और को परेशान कर रहे हैं अपने कामों के द्वारा जो सामने वाले को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। जैसे कि हमने उदाहरण देखा था, हमने क्या उदाहरण देखा था, हमने एक उदाहरण देखा था जहां पे जो हमारे ऑथर है वो क्या कर रहे थे, वे एक ट्रेन के डब्बे में बैठे हुए थे, वहां पर एक आदमी आता है और वो आदमी क्या करता है, उन आदमियों से ना, उन आदमियों के बाद बीच में बैठ जाता है और, और कुछ ना कुछ डिस्कस करने की कोशिश करता है। लेकिन कुछ लोगों को अच्छा लगता है, कुछ लोगों को अच्छा नहीं लगता। A civilized man obeys the rules even in small matters. उनके अनुसार जो सिविलाइज्ड मैन होता है वो क्या करता है, हर एक रूल को ओबे करता है। A man is a liberty to enjoy and recreate himself in his house. A man is at liberty. अब एक आदमी के हाथ में आजादी कब आती है? तब आती है जब वो एंजॉय करता है उसको और रिक्रिएट करता है उसको अपने घर पे। But a civilized man makes sure, जो सिविलाइज्ड मैन होता है वो क्या करता है, श्योर करता है that his enjoyment does not interfere with the right of the neighbours. जो उसका एंजॉयमेंट है, जो उसका इंटरेस्ट है, वो कभी भी इंटरफेयर नहीं करना चाहिए किसी के भी अधिकारों के साथ, टू एंजॉय हिमसेल्फ। अब देखिए आप लोगों को भी कितना अजीब लगेगा यदि आप लोग कोई काम कर रहे हो और काम करते वक्त कोई आ जाओ आपको डिस्टर्ब कर दे, तो बिल्कुल भी अच्छा महसूस आप लोगों को नहीं होगा। तो यही बात तो है, सिविलाइज्ड आदमी कौन होता है? सिविलाइज्ड आदमी तो वही होगा ना जो अच्छे तरीके से बर्ताव करेगा, लोगों का सहयोग करेगा। It does not need doing great, इसका मतलब ये नहीं होता it does not need doing great, like आप अच्छा ही करें, एंड हीरोइंग डीड्स, लाइक आप हीरो बन जाएं, आप सुपरमैन बन जाएं, कर्तव्य निभाने के लिए सुपरमैन बन जाएं, ये आवश्यक नहीं है। It is his conduct in small matters of daily life that shows whether a man is civilized or uncivilized. हम जो भी कर्म करते हैं वो हमारे चरित्र से झलकता है, जो हमारा चरित्र है। इसलिए कहा गया है कि हमको अपना चरित्र जो है वो बहुत अच्छा बना के रखना चाहिए। जो भी काम अपने घर पर करते हैं वे सारे कार्य जो है ना वो कहीं ना कहीं लोग उसको नोटिस करते हैं और यही कहीं ना कहीं दर्शाता है कि हम सिविलाइज्ड हैं कि नहीं है।
Question number 3 long question answers का है। क्वेश्चन 42 पेज नंबर 42 पर जाइए। Unchecked personal liberty would lead to social anarchy. अब ऐसी पर्सनल लिबर्टी जिसको अभी तक देखा नहीं गया, चेक नहीं किया गया, क्या वो हमको ले जा सकती है एनार्की तक? इलोबरेट गिविंग एग्जाम्पल, कुछ एग्जाम्पल देख के हमको समझाना है। देखिए, ये कहीं ना कहीं ना तो फिजिएबल है और ना ही डिजायरेबल है। If everybody had their way to do what they like, अगर हर एक आदमी वो काम करने लग जाए जो उसको आवश्यक है, देयर वुड बी केओस। अब क्या होगा, अगर कोई भी काम किया जा रहा है, ठीक है, हम मेरे अनुसार कोई काम हो गया, आपके अनुसार कोई काम हो गया, तो कहीं ना कहीं हर एक चीज प्रॉब्लम में क्रिएट हो जाएगी। Let us take the example of traffic. चलिए अब हम एक उदाहरण लेते हैं किसका, ट्रैफिक का। On the public highway, public highway के एग्जाम्पल लेते हैं। Everybody has a right to use it, हर एक आदमी को अधिकार है कि वो उसको उपयोग करे। But if there were no rules, अगर कोई रूल्स नहीं है, everyone would like to walk और drive in the middle of the road. तो क्या होगा, हर एक आदमी को क्या करना होगा, ड्राइव करना होगा मिडिल ऑफ द रोड, जो रोड है उसके एकदम बीच में जाना पड़ जाएगा। दीज वुड बी कॉलिजन, टकराव होगा, and not only between vehicles coming from opposite side but even between slow and fast moving vehicles. क्या होगा, अब ऐसे में ऐसी सिचुएशन हो जाएगी जहां पे सब लोग एक दूसरे से भिड़ जाएंगे, moving in the same direction और एक ही डायरेक्शन में आ जाएंगे। तो यहां पर यही कहा जा रहा है कि रूल्स और रेगुलेशन का अगर हम फॉलो नहीं करते तो कहीं ना कहीं हमको ही नुकसान उठाना पड़ जाएगा। Even now we see that whenever people flout the rule of the road, there are jams and accidents. अब मान लीजिए people flout the rule of the road, like ध्यान ही नहीं दिया, हट गए फ्लाउट से, लाइक कोई मीनिंग ध्यान ही नहीं दे रहे, फ्लाउट कर रहे, ध्यान नहीं दे रहे रूल ऑफ द रोड पर। So there are jams and accidents. अब क्या होगा, वहां पर जैम हो जाएगा, फंस जाएंगे लोग, एक्सीडेंट हो जाएगा। In our daily life we will have no peace, हमें कोई भी पीस नहीं, हमें कोई भी शांति नहीं। If someone like to use a loud speaker, अगर कोई व्यक्ति चाहता है कि उसको लाउड स्पीकर यूज करना है, his neighbour may have no rest, तो उसके जो नेबर्स होंगे उनको कभी भी शांति नहीं मिलेगी। उदाहरण के तौर पर रात के 2 बजे अगर सामने कोई गाड़ी लेकर आए हो, बर्थडे सेलिब्रेट करे और बहुत तेजी से गाने बज रहे हो, तो क्या आपको नींद आएगी? बिल्कुल नहीं आएगी।
Student will not be able to concentrate on their studies, कभी पढ़ाई नहीं हो पाएगी। और everybody will try to outdo the other in making a noise, और हर कोई कहेगा कि यार नॉइज से हमको बचना है। That is why there are laws to curtail individual freedom. इसीलिए बहुत सारे लॉज आए हैं ताकि हम क्या करें, इंडिविजुअल व्यक्ति जो है ना, हर एक आदमी के जो रूल्स हैं, लाइक उनकी जो इच्छाएं उनको थोड़ा काबू कर लें। हर आदमी के अधिकार उसको प्राप्त नहीं होंगे। अगर मुझे अभी खाना है तो ऐसा तो नहीं होगा। आपने कभी सोचा है एग्जाम्पल के तौर पे कि एप्पल प्रकट हो जाए और एप्पल आपके हाथ में प्रकट हो गया? ऐसा नहीं होता। अगर होता होता तो ऐसे ही आतंकवादी बोलते कि बॉम्ब हाथ में प्रकट हो जाए तो प्रकट हो जाता, तो वो तो नुकसान हो जाएगा। इसीलिए लाइक एक उदाहरण के तौर पे बता रहा हूं कि कहीं ना कहीं भगवान ने भी ऐसे कुछ नियम बनाए हैं जो आदमी अपनी मनमानी नहीं कर सकता। तो वही रूल्स हैं, वही सोसाइटी में भी चालू होते हैं, सुचारू रूप से चल रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। There is order in society. अब देखिए, that is why there are laws to curtail individual freedom. हर एक आदमी की जो इंडिविजुअल फ्रीडम है उसको रोका जाता है, कम किया जाता है, टू द एक्सटेंट, इतनी दूरी तक that there is order in society, ताकि वहां पे ऑर्डर रहे, सोसाइटी में शांति रहे। और और personal liberty of action is restricted by others people liberty, others people's liberty. अगर दूसरे लोगों की लिबर्टी से हमारी खुद की लिबर्टी का हनन होता है तो how give, how give three examples. यहां पे आपको तीन एग्जांपल्स देने हैं। Our personal liberty, अब देखिए AG Gardiner has rightly pointed out. अब यहां पर जो एजी गार्डिनर हैं उन्होंने क्या करा, पॉइंट किया है, हाईलाइट किया है, liberty is not an entirely personal affair. यहां पर जो लिबर्टी है वो खुद की पर्सनल अफेयर नहीं है, हमारे प्राइवेट चीजों से लेना देना नहीं है उसका। It is a social contract, ये सामाजिक समझौता है। It is an adjustment of interest, interest. अब यहां पर क्या होता है कि जो हमारी इच्छा है ना उसके साथ हम क्या करते हैं, एडजस्टमेंट करते हैं। If a person has his liberty, अगर किसी आदमी की अपनी खुद की लिबर्टी होती है, सो do others, तो दूसरे आदमी की भी होगी। So we all have to reach a compromise, इसीलिए हमको एक कॉम्प्रोमाइज में पहुंचना पड़ता है। Everybody agrees to curtail their liberty, हर एक आदमी चाहता है कि जो उसकी इच्छा है लाइक उसको कर्टेल किया जाए, अपनी जो लिबर्टी है उसको रोका जाए, so that others may enjoy their liberty, ताकि दूसरे लोग क्या करें उसको एंजॉय कर सकें। फॉर एग्जाम्पल, एक उदाहरण के तौर पर देखते हैं, अब पैसेंजर इन अ ट्रेन, अब कोई पैसेंजर है ट्रेन में, हैज द लिबर्टी, उसको लिबर्टी है to talk to his friend, उसको आजादी है कि वो अपने दोस्त से बातचीत कर सकता है। But another passenger has no right, पर जो दूसरा पैसेंजर है उसको कोई भी अधिकार नहीं है।
To do some serious reading, ताकि वो अच्छे से पढ़ सके। क्या होता है कि कभी-कभी जब हम रेलवे, रेलवे, रेलवे स्टेशन में जाते हैं, पढ़ाई लिखाई करते हैं, तो आपने देखा होगा कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बड़े सीरियसली होके एग्जाम की किताबें पढ़ रहे होते हैं और कुछ लोग बातचीत कर रहे होते हैं। तो कहीं ना कहीं क्या होता है, एक सिचुएशन क्रिएट होती है जहाँ पे उसकी लिबर्टी का हनन होता है और कहीं ना कहीं अगर वो डिस्टर्ब करे, बोले कि सर ऐसा मत करो, तो उनकी लिबर्टी का हनन होता है। तो यहाँ पर उदाहरण दिया है, for an example a passenger in a train, अगर एक उदाहरण के तौर पर ट्रेन में एक पैसेंजर है, has the liberty to talk to his friend, तो उसको आजादी है कि वो अपने दोस्तों से बात कर सकता है। But another passenger has a right to do some serious reading, लेकिन उसको भी इजाजत है कि वो कोई ना कोई रीडिंग करे। So the former passenger should not speak, लेकिन उस जो स्टार्टिंग वाला स्पीकर जो इतना ज्यादा बात कर रहा है उसको अधिकार नहीं है, लाइक उसको इतना तेजी से बात नहीं करनी चाहिए, that the other passenger is unable to concentrate, ताकि जो दूसरा पैसेंजर है वो कॉन्सेंट्रेट ना कर पाए। देखिए यही चीज तो हमको समझनी है कि हम दूसरों के अधिकार का हनन ना करें। तो यहाँ ए जी गार्डनर यही कह रहे हैं कि अगर कोई शांति सीरियस रीडिंग कर रहा है तो उसको करने दो, पर उस पर भी थोड़ा फोकस करो। आप अपने ही अपना मत चलाओ। आप दोनों इकट्ठा बैठे हैं और आप दोनों बात करें और तीसरा व्यक्ति कुछ पढ़ने का प्रयास कर रहा है, वो पढ़ ही ना पाए, तो ऐसी चीज नहीं होनी चाहिए, इस तरह की घटनाएं नहीं घटित होनी चाहिए। मान लीजिए a person wants to listen to songs on his radio. अगर कोई व्यक्ति है वो चाहता है कि उसको सॉन्ग सुनना है, आप सभी को सॉन्ग सुनना बहुत अच्छा लगता होगा ना, तो वैसे यहाँ पर भी एक व्यक्ति है, वो क्या चाहता है, वो सॉन्ग को सुनना चाहता है रेडियो में एट नाइट, रात के समय। He has an absolute right to do so, right to do so, उसको अधिकार है एब्सोल्युटली 100% कि हाँ आप सुनिए, but he must see that his enjoyment does not disturb his neighbours. लेकिन ये चीज भी होनी चाहिए उसके अंदर कि वे रात के समय इतने तेजी से गाने ना सुने कि सामने वाला व्यक्ति आपके घर में खटखटाए कि सर आपने ये क्या कर दिया, इतनी रात को हमारी नींद जो है वो उसको उड़ा दिया। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। सिमिलरली वाइल वॉकिंग और ड्राइविंग, अगर हम वॉक कर रहे हैं, चल रहे हैं कहीं पे, अगर हम ड्राइव कर रहे हैं on the road, we should let other drive, others drive and walk too. अगर हम किसी से कहते हैं कि आप अच्छे से चलिए, तो ये हमारा भी अधिकार है लाइक बोलने का कि आप अच्छे से चलें, अच्छे से घूमें फिरें, लेकिन सामने वाले का भी अधिकार है कि वो हमको भी कहे कि आप भी अच्छे से चलें। तो यहां पर यही कहा जा रहा है कि वाइल वॉकिंग और ड्राइविंग, अगर आप कभी चला रहे हैं, कहीं गाड़ी चला रहे हैं या कुछ चल रहे हैं on the road, we should let others drive. हमको दूसरों को भी क्या करना चाहिए, उनको इजाजत देनी चाहिए कि वो भी अच्छे से चला सके। ऐसा नहीं कि आप पूरी गाड़ी को लहराते हुए इधर उधर लेकर जा रहे हैं और दूसरा वाला गाड़ी ले जा ही नहीं पा रहा, गाड़ी चला ही नहीं पा रहा।
No one has a right to block, किसी को अधिकार नहीं है कि वो रोक दे, ब्लॉक कर दे the road and hinder other from using the road, और क्या करे, दूसरे को भी रोक दे कि नहीं नहीं मैं ही चलाऊंगा ये गाड़ी, मेरे अधिकार है इस रोड में, ऐसा नहीं होना चाहिए। ही हैज टू वॉक, उसको क्या करना है, उसको वॉक करना है, और drive in such a way, उसको इस तरह से चलना है। देखिए यहाँ वॉक की बात हो रही है, चलने वालों के लिए है, और, और के बाद ड्राइव करने वालों के लिए। जो चलने वाला है ऐसे चले, ढंग से चले, और जो ड्राइव करने वाला है अच्छे से ड्राइव करे, in such a way that others may enjoy their liberty, इससे क्या हो, बाकी लोग भी अपनी लिबर्टी को एंजॉय कर सकें, and use it also. Question number 5, how can we enjoy personal liberty? किस तरह से हम पर्सनल लिबर्टी को एंजॉय कर सकते हैं, and also respect the liberty of our neighbours, और कैसे हम दूसरों की लिबर्टी को भी क्या कर सकते हैं, रिस्पेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर क्या दिया है, गिव एग्जाम्पल्स, यानी हमें क्या करना है, यहाँ पर उदाहरण देना है। चलिए इसके answers देखते हैं। आंसर है, we live in a civilized society and we enjoy some rights. हम सभी कहाँ रहते हैं, हम सभी एक ऐसी सोसाइटी में रहते हैं जो कि सिविलाइज्ड है, लाइक जहाँ पर सभी लोग जो रह रहे हैं वो कैसे रह रहे हैं, अच्छे तरीके से रह रहे हैं। एक सोसाइटी जो है स्टैब्लिश्ड फॉर्म में है, जहाँ हमको पता है कपड़े कैसे पहनना है, जहाँ हमको पता है बातें कैसे करना है, ठीक है, तो उन्हीं लोगों को सिविलाइज्ड कहा जाता है। And we enjoy some right, और यहाँ पर हम क्या करते हैं, हम एक राइट जो है ना, राइट को भी इंजॉय करते हैं। सरकार ने हमको क्या दिए हैं, फंडामेंटल राइट्स दिए हैं, मौलिक अधिकार दिए हैं, जिन मौलिक अधिकारी के अधिकारों के तर्ज पर हम क्या कर सकते हैं, हम सरकार के पास जा सकते हैं कि इन्होंने हमारे राइट जो हैं उनका हनन किया है। अगर कोई आपके साथ गलत करता है तो आप सरकार के पास जा सकते हैं। We are free citizens and not slaves. अब देखिए यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि हम सभी क्या हैं, हम सभी क्या हैं, एक सिटीजन है, फ्री सिटीजन है, आज़ाद हैं, कोई भी हमको कंट्रोल करके नहीं रखा है। जैसे कि आप सोच सकते हो कि सरकार आई, सरकार ने आप पे कंट्रोल जमा लिया, ऐसा नहीं है। सरकार सिर्फ कंट्रोल कर रही है पूरी सोसाइटी को, पूरी स्टेट को, पर आपको अधिकार देकर उसे स्वतंत्रता प्रदान की है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और क्या है, हम स्लेव्स नहीं हैं। Our freedom and rights are protected by our constitution. जो हमारी आज़ादी है और जो हमारे अधिकार हैं वो प्रोटेक्ट किए गए हैं किनके द्वारा, कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा।
अब ध्यान देकर समझिए इस बात को। यहाँ पर दिया है कॉन्स्टिट्यूशन। अब कॉन्स्टिट्यूशन से आप क्या समझते हैं? अगर मैं आपसे कहता हूँ कि हमारे देश का एक संविधान है, वह संविधान हमें क्या करता है? हमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन प्रोवाइड करता है, जिनके जरिए हम क्या कर सकते हैं, अपनी सोसाइटी में अच्छे से रह सकते हैं। ठीक है, तो कॉन्स्टिट्यूशन एक संविधान है। ठीक है, तो यहाँ पर दिया है our freedom and rights are protected. तो जो हमारे फ्रीडम है, जो हमारे राइट्स हैं, उसको कौन प्रोटेक्ट करता है? उसको कॉन्स्टिट्यूशन प्रोटेक्ट करता है। बट बीइंग सिविलाइज्ड सिटीजन्स, अगर हम सिविलाइज्ड सिटीजन हैं, अगर होते हैं, we have some duties also. अगर हमारे पास कुछ राइट्स हैं तो कुछ कर्तव्य भी हैं। अब देखिए कर्तव्यों से क्या मतलब निकलता है। देखिए कर्तव्य और अधिकार दोनों कहीं ना कहीं एक जैसे हैं, लेकिन अलग-अलग लगते हैं। मुझे अधिकार है कि मेरे को यहाँ पर अगर कोई कुछ कहेगा तो मैं कोर्ट में जा सकता हूँ, लेकिन ये मेरा कर्तव्य है कि मैं अपने समाज को अच्छा बनाऊँ। ये मेरा कर्तव्य है कि मैं अपने समाज में रहने वाले लोगों को अच्छी शिक्षा दूँ। मेरा कर्तव्य यह है कि मैं अपने नेशनल फ्लैग को सैल्यूट करूँ, उसका सम्मान करूँ। तो आप समझे कर्तव्य और राइट में क्या अंतर होता है। We have a right to life, हमारे पास अधिकार है कि हम जिंदा रह सकते हैं, जीवित रह सकते हैं। So do all the people, और यही अधिकार सब लोगों के साथ भी है। So we must respect the others, इसीलिए हमें क्या करना चाहिए, हर एक व्यक्ति की इज्जत करनी चाहिए, उसका सम्मान करना चाहिए। राइट टू लाइफ ऑल्सो, और साथ ही साथ क्या करना चाहिए, उनके जीवन का भी सम्मान करना चाहिए। ये नहीं कि आप गए और आपको कोई बहुत बुरा लग गया, आपने उसको क्या किया, उसको हानि कर दी, उसको हानि पहुंचा दी, आपने उसको मार दिया, ये गलत है। आपने सुना होगा कि कभी भी कोई मर्डर होता है तो पुलिस वाले क्या करते हैं, पुलिस वाले आते हैं और मर्डरर को पकड़ के ले जाते हैं। क्यों? क्योंकि उसकी ज़िंदगी के राइट के साथ गलत हुआ है। इट इज़ our duty, ये हमारा क्या है, कर्तव्य है, to see that our enjoyment of our liberty does not interfere with others. हम बहुत खुश हैं, बहुत अच्छी बात है, आप भी खुश रहिए, सामने वाले को भी खुश रहने दीजिए, लेकिन अपनी खुशी दूसरे पे थोपना बुरी बात है। अगर मुझे आइसक्रीम खाना अच्छा लगता है तो इसका ये मतलब नहीं है कि सामने वाले को भी आइसक्रीम खाना अच्छा लगता होगा। समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? तो यहाँ पर थोपने की बात हो रही है। It is our duty to see that our enjoyment of liberty does not interfere with others. No doubt there are so many things. कोई डाउट नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हैं that we can do as we please without causing inconvenience to others. We can dress ourselves the way we like. देखिए, हम ऐसा नहीं है, हम और भी बहुत कुछ कर सकते हैं, बस दूसरों को इनकन्वीनियंस नहीं होना चाहिए, दूसरों को परेशानी नहीं होना चाहिए। बाकी हमको पूरा अधिकार है, हमको कैसे रहना है, कैसे बातचीत करनी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
But we should not make so much noise. अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि हमको ज़्यादा नॉइज़ नहीं बनानी चाहिए। लाइक like, जो ज़्यादा नॉइज़ है ना, हम क्या करते हैं, कभी भी अगर हमको कुछ सुनना है, मान लीजिए आपको गाने सुनने हैं, तो गाने सुनने के लिए आपने रेडियो चालू कर दिया फुल वॉल्यूम में, और उससे क्या होता है, जो सामने वाला व्यक्ति है वो डिस्टर्ब हो जाता है। If a person want to smoke, अगर किसी को सिगरेट पीना है, सिगरेट पीना है, it is his personal choice. वो क्या है, वो उसकी पर्सनल चॉइस है। कुछ लोग ड्रिंक करते हैं, ठीक है, कुछ लोग स्मोक करते हैं, लाइक आप लोगों को पता होगा ये वैसे भी अच्छी चीज़ नहीं होती, तो इसको बढ़ावा हमको नहीं देना, लेकिन तब भी तो भी ये अधिकार है। लेकिन यदि यही स्मोक अगर किसी और को परेशान करेगा तो ये गलत है। He can smoke at home, वो जाए तो होम में जाकर क्या कर सकता है, स्मोक कर सकता है, सिगरेट पी सकता है। But he should see that, पर उसको क्या देखना है, his smoking in a bus और public place does not offend. अगर वो स्मोक करता है और अगर वो किसी और को परेशान कर रहा है स्मोक करते हुए, तो वो कहीं ना कहीं दूसरों को नुकसान दे रहा है। Whether there is a law और लॉ और नो लॉ, हो सकता है कि कोई कानून हो और ना कोई कानून हो। Against an action, a civilized person respect the feeling of his neighbors and respect their liberty by restraining himself. अगर वो चाहता है कि दूसरों का भी सम्मान करे तो कहीं ना कहीं उसको क्या करना होगा, अपने आप को स्टॉप करना होगा, रोकना होगा। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए स्टॉप वर्ड आ रहा है, रिस्ट्रेन, लाइक आपको अपने आप को रोकना है कहीं ना कहीं। Now we are going to start next question, question number 6. A reasonable consideration for the right, rights or feelings of other is the foundation of social conduct. Social conduct, foundation, reasonable consideration. Dear students, अब यहाँ पर हम क्या देखेंगे, यहाँ पर हम ये देखने वाले हैं कि जो सोशल कंडक्ट है, हम जिस समाज में रहते हैं तो हम किस तरह से बिहेव करते हैं, हमारा रोल क्या है समाज में, ये बहुत मायने रखता है। वही है सोशल कंडक्ट। फाउंडेशन का मतलब होता है base, reasonable consideration for the rights. अब देखिए, कुछ मान्यता दी जाती है सोच समझ के, तो अधिकारों को सोच समझ करके भी कुछ अधिकार हमारे लिए दिए हुए हैं, ठीक है। तो ओवरऑल अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि a reasonable consideration for the rights of feelings of other is the foundation of social conduct. जो रीजनेबल कंसिडरेशन है, जो अधिकार जो हमें प्राप्त हुए हैं, वो कहीं ना कहीं क्या है, फाउंडेशन है हमारे सोशल कंडक्ट के। लेकिन वो राइट कैसे होने चाहिए, रीजनेबल, अच्छे होने चाहिए, सही होने चाहिए। कैसे होने चाहिए देखते हैं।
No elaborate laws can be made to regulate our social conduct. देखिए अब यहाँ पर दिया है नो इलॉबरेट लॉज, यानी कि जो भी लॉज आप देख रहे हैं, लंबे चौड़े लॉज की हम बात कर रहे हैं, ये हमारे देश को संभाल नहीं सकता, ये हमारी सोसाइटी को संभाल नहीं सकता। ठीक है, यहाँ पर सोशल कंडक्ट को भी रेगुलेट नहीं कर सकता। इलॉबरेट का मतलब लंबा चौड़ा। Our social conduct is governed by traditions, जो हमारे सोशल कंडक्ट है, सोशल कंडक्ट जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, उसको गवर्न, उसको रूल किया जाता है by traditions and personal behaviour. देखिए, हम भारत भूमि में जन्मे हैं और भारत भूमि में जन्म रहने के कारण हमारे अंदर कुछ ट्रेडिशनल चीज़ें भी हैं। अब ये ट्रेडिशनल चीज़ें सबके अंदर होती हैं, लेकिन इस भूमि में जहाँ हम जन्मे हैं वहाँ पे अलग-अलग लोग आए, बाहर से लोग आए, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ें हमसे जुड़ गई। अब उन चीज़ों को हम एकदम से समाप्त तो नहीं कर सकते ना। और बिहेवियर, और कहीं ना कहीं क्या होता है, समाज में रहते हुए हमारे बिहेवियर जो हैं उन पे भी अंतर आ जाता है। लेकिन कुछ बिहेवियर ऐसे होते हैं जो हम स्वयं क्रिएट करते हैं। For example, someone in my neighbour, कोई है जो मेरे पड़ोस में है, इज सीरियसली इल, वो बहुत ज़्यादा बीमार है। इल का मतलब होता है बीमार। There is no law to stop me from celebrating my birthday with fun and frolic. अब यहाँ पर देखिए, ऐसा कोई लॉ नहीं है। अगर मेरे पड़ोस में कोई बीमार पड़ा है, लेकिन ऐसा कोई लॉ नहीं है कि अगर वो बीमार पड़ा है तो मुझे क्या करना चाहिए, मेरे को अपने बर्थडे पार्टी सेलिब्रेट नहीं करनी चाहिए, मेरे को ये सब नहीं करना चाहिए, मुझे फन नहीं करना चाहिए, फ्रॉलिक नहीं होना चाहिए। अब देखिए यहाँ फ्रॉलिक का मतलब क्या है, to behave in playful way. तो यहाँ ये कहा जा रहा है कि यदि आप अपने सोसाइटी में रह रहे हो तो कहीं ना कहीं एकदम बेसिक लॉज नहीं बनाए, अगर बीमार है तो आप कुछ नहीं कर सकते, ऐसा नहीं है। अब देखते क्या कहा जा रहा है, but being a good neighbour, अगर मैं एक अच्छा नेबर हूँ, बहुत बढ़िया नेबर हूँ, पड़ोस वाला हूँ, तो मैं इस बात को समझ सकता हूँ, समझ सकने वाली बात है। एक अच्छे आदमी कौन होते हैं, अच्छे आदमी कौन होते हैं, जो दूसरों की बातों को समझते हैं, है ना। अगर हम उनकी बातों को नहीं समझेंगे, अगर उनके दुख दर्द को नहीं समझेंगे, तो हमको जीवन में सुख शांति प्राप्त नहीं होगी। I must have a reasonable consideration for the feeling of my neighbor. अब यहाँ पर देखिए, इसीलिए मेरे पास क्या है, रीजनेबल कंसिडरेशन है। तो यहाँ पर रीजनेबल कंसिडरेशन से समझे आप क्या कह रहे हैं कि वो चीज़ें जो दूसरों को भी क्या करें, लाभ प्रोवाइड करें। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप खुद ही खुद खुश रह रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ऐसा होता है कुछ लॉज जो है, हर बात बात के लॉज नहीं बनाए, हम कठपुतली नहीं है कि सरकार हमको ऐसे चलाएगी, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी जहां हमको अपनी समझ के हिसाब से दूसरों की लिबर्टी का ख्याल रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
I should tone down my celebrations in such a way that my neighbours feeling are not hurt. अब मुझे क्या करना है, मेरे को इस तरह से, इस तरह से अपना बर्थडे सेलिब्रेट करना है जिसके चलते क्या होगा, जिसके चलते उसका भी, उसके भी कार्य में व्यवधान नहीं आएगा और मेरा भी कार्य पूर्णतः हो जाएगा संपादित। चलिए आगे बढ़ते हैं। There are so many things that we can do. यहाँ पर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम कर सकते हैं और avoid doing just not to hurt others. और क्या कर सकते हैं, बहुत सी चीज़ों को कर सकते हैं और बहुत सी चीज़ों को नहीं कर सकते, जिनको हमको छोड़ना है ताकि हम दूसरों को हर्ट ना करें, उनको चोट ना पहुंचाएं। Sometimes there are riots between two groups और कम्युनिटीज। कभी-कभी क्या होता है, दंगे हो जाते हैं। रायोट्स का मतलब होता है दंगे। A situation in which a group of people behave in a violent way. कभी-कभी क्या होता है, जो ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं उनके बीच में ना क्या होता है, एक ताना, ताना बाना आ जाता है, लाइक उनके बीच में युद्ध जैसी स्थिति आ जाती है, लड़ाई जैसी स्थिति आ जाती है, उसको कहते हैं रायोट्स। आपने देखा होगा कभी आप जा रहे हैं, दो गाड़ी टकरा गई। अब दो गाड़ी की टकराने के कारण क्या हो जाता है, दो गाड़ियों के टकराने के कारण पब्लिक प्लेसेस जो है, पब्लिक प्लेस, उसमें दिक्कत आ जाती है। ऑफ्टन एज अ प्रोटेस्ट, और कभी-कभी तो रायोट्स होते हैं जाकि क्या होता है, उससे प्रोटेस्ट होने के कारण समस्याएं यहाँ पर ही आ जाती हैं कि लोग लड़ाई झगड़ा करने लगते हैं। If they have reasonable consideration, यदि उन लोगों में रीजनेबल कंसिडरेशन है, समझ है साधारण, for each others feeling में quarrels and conflict can easily be avoided. और ऐसे में क्या होगा, जो लड़ाई झगड़े हैं वो ईजिली रिजॉल्व हो जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जैसे कि हमने यहाँ पर हमारा पूरा चैप्टर कंप्लीट कर लिया, चैप्टर के एक्सप्लेनेशन कंप्लीट कर लिया, इसके बाद हमने क्या कंप्लीट किया, एक्सरसाइज कंप्लीट किया। अब, अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम इसके बाद यहाँ पर डिस्कस करेंगे किसके बारे में, एक्सरसाइजेस के बारे में। अगर आपने वीडियो नहीं देखी हो तो आप कृपया जाके लिंक में डिस्क्रिप्शन दिया है, पूर्व की वीडियो देख सकते हैं जहाँ पर एक्सप्लेनेशन आपको प्रोवाइड की गई है। उस एक्सप्लेनेशन को देखिए, उसके बाद क्वेश्चन answers को देखिए, और आने वाली वीडियो में तो हम कवर करेंगे ही एक्सरसाइजेस। एक अत्यंत महत्वपूर्ण जानकारी जो मैं आपको प्रदान करना चाहता हूँ वो ये है कि हमारे पास आप सभी के लिए बहुत से टॉप कोर्सेज अवेलेबल हैं। आप उन टॉप कोर्सेज को देख सकते हैं, वो फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। हमारे सोशल मीडिया साइट में भी आप जाइए और उनको शेयर करिए। और इसी के साथ आप लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद।